की दोस्तों वेलकम बैक टूडेस चैनल और आज की वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूँ इस दाइनिसौर की तो देखिए इसके त्री कलर्स आज आज आजते हैं हमारे पास एक औरिज कलर कलर है ग्रीन और यह जो इस बॉक्स में हमारे पास तो है हमारे पास दाइनिस तो देखिए इसकी कंपनी है इसकी आलकोटक्स की और यहां पे इसकी कुछ इस लिखे हुए इसके बारे में और यहां लिख्या है नो बैक्ट्री रोकॉर्बर और इसको चलाने के लिए हमें को बैक्ट्री की जरूवत नहीं पड़ेगी और यह प्राउडली मेड इन इस लायन पर हमारे पास लिख के आ जाता है और ये देखिए हमारे पर इस्ट्रक्ते के बारे में दिये हुए हैं सो अब हम लोग फायनली अपने टो ऊइको ऊपन करते हैं सो दूस्तों चलो हमें इसको ऊपन करते हैं लिए एक फूर असमें दिया हुआ है इसे लो उपन कर देख लिया है तो ये देखिए हमारे पास है ये यलो वाला और इसकी कंट्रोलिंग बहुत सब सारी से बहुत अलग है जैसे इसके बोक्स में लिखा था यहाब इसके लिए कोई भी ब्याक्ट्री ने चाहिए तो बिगा दाप्ट्री के बही चलेगा कैसे तो वो जानने से पहले हम लोग इसकी सारी डिटेलिंग लगेरा देख लेते हैं कब से पहले यहाँ इसका मूह आ जाता है यह देखिए आप इसने रिबन लगा हुआ रिबन का स्टिकर लोगो ने चुपकाया हुआ है और इससे ही हमारा डाइनेश्वार बिना दाप्ट्रीकर चलेगा ओजा आप ब्लू ब्लू डेखे लेगा के शिफु का देखे हैं कि यहां पर कंपणी का नाम लिखा ओवा है जो है lco takes company नाम हैlco takes एंधव इसे टाइर्ज इसके बैक टाइर्ज ब्लू और ब्लैक अर इसके फ्रंट टायर्ज थोड़े होटे white हो थे फ्रंट टायर्ज और बैक टायर्ज यहां पर वायरेंग विए सते ही तीजा दी होई है और यह अगे बोक्स में क्या दी रही है। हमरे पास एक प्लास्टिक का एक बैक टाइप का है इसमें हमारा डाइनसौर आया था इसको हम दो दाल लेते हैं वापस अंदर अब चलो हम लोग अपने डाइनसौर का डेमो देखते हैं यहाँ पर हम दे हमने डाइनसौर को यहाँ पर इंडूर में रख दिया है सुरते हैं चली आप मैं आपको बताते हो की है कैसे चलेगा तो यह जो आप बलू-ब्लू देख रहे हो इसके ऊपर से। ऐसी यह नपे फिंगर-प्रिंट से चलता है हमें अपना हाथ यह पे जोर से ऐसे प्रेस करना है इससे और देखिए यह अपने आप चलेगा यह देखि यह और से पुड़ा हाथ ऐसे फोर्स के साथ करना है और देखिए तब यह तब यह चल लेगा तो चलिए अब हम लोगों इसको इस पीचियर जगह पर टेस्स कर गे देखते हैं किया है कि अब आधा ऑब अब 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 आपको ये बिना बैक्टरी से तलने वाई दाइनसर कैसा लगा मुझे दो बहुत कूल लगा फ्रेंज को कि इसमें बैक्टरी लगाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं और सुनकर ये बैक्टरी का कमपार्टमेंट मुझे दिया है तो अफ्रें आप नीती कमेंटे बताना की अगर आपको ये अधर लगा तो वीडियो को लाइक के दिए चैड़ के दिए और सब्स्क्राइब के दिए सब्सक्राइब के लिए बाए तोस्तों